Hello everyone, welcome to my channel. Friend, आज मैं एक मेकअप लुक करने जा रही हूँ। आने वाले नेक्स्ट फेस्टिवल यानी कि वट सावित्री व्रत आने वाली है, इसके लिए मैंने एक मेकअप लुक क्रिएट किया है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने लैक्मे का मॉइस्चराइजिंग क्रीम लिया है। ये एलोवेरा मॉइस्चराइजिंग क्रीम है। ये ड्राई स्किन वालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो मैं इसे अपने पूरे फेस पे लगा रही हूँ। इसके बाद मैंने wet n wild का फाउंडेशन लिया है। इसका शेड है bronze beige और ये अच्छा फाउंडेशन है। ये मीडियम कवरेज देता है। ये हाई कवरेज मुझे नहीं लगा, ये मीडियम कवरेज ही फाउंडेशन है। और इसे मैंने पूरे फेस के साथ मैंने अपने नेक पे भी इसे अप्लाई किया है। इसके बाद मैं ब्यूटी ब्लेंडर से इसे ब्लेंड कर लेती हूँ। आप अपने हाथ से या फिर ब्रश से भी इसे ब्लेंड कर सकती हैं। हाथों से भी अच्छे से ब्लेंड होता है और ब्रश से भी। तो आपको जिससे सही लगे आप उसे अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए अपने पूरे फेस पे। तो मैं अपने पूरे फेस पे इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पे नेक पे भी लगाया है तो मैं नेक पे भी इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूँ। अपने ईयर पे भी थोड़ा सा लगाइए, नहीं तो ये अलग-अलग से दिखेंगे। तो इस तरह से मैंने अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर लिया है। इसके बाद मैं ले रही हूँ थोड़ा सा कंसीलर। कंसीलर को मैं फिंगर से ही लगा रही हूँ, फिंगर से भी अच्छे से लगते हैं। तो मैंने अपने आइज़ के नीचे एंड लिप के कॉर्नर में, नोज़ के कॉर्नर पे मैंने इसे अप्लाई किया है और मैं इसे हाथों से ब्लेंड कर रही हूँ। ये किस ब्यूटी का मेकअप प्लेट है, काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में आता है ये और अच्छा भी है ये। तो मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पे faces Canada का वो कॉम्पैक्ट ले रही हूँ। ये कॉम्पैक्ट भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप कम रेंज में, अफोर्डेबल रेंज में अगर कोई कॉम्पैक्ट खोज रही हैं तो ये आपके लिए बेस्ट होगा, क्योंकि ये 160 का ही है और ये काफ़ी अच्छा कॉम्पैक्ट भी है। तो चीप एंड बेस्ट कह सकती हूँ मैं इस कॉम्पैक्ट पाउडर को। तो मैंने इसे पूरे फेस पे अप्लाई किया है एंड नेक पे भी। देखिए फ्रेंड, मैंने अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर लिया है और मैंने एक बेस तैयार कर लिया है। अब इसके बाद मैं आईब्रो को फिल कर रही हूँ। एलेटिन का ये आईब्रो पेंसिल है और ये ब्लैक कलर में है। तो मैंने अपने आईब्रो को भी शेप दे दिया। अब इसके बाद मैं ले रही हूँ आई शेडो प्लेट। ये blue heaven का आई शेडो प्लेट है। इससे मैंने एक पिंक कलर का शेड चूज किया है और मैं पिंक कलर से अपने पूरे आईज के ऊपर अप्लाई कर लेती हूँ।
पिंक के बाद मैंने अपने सेंटर कॉर्नर में गोल्ड शेड अप्लाई किया है, इससे आपके आइज़ बड़े बड़े दिखते हैं। तो मैंने दोनों आइज़ के ऊपर इसे अच्छे से अप्लाई कर लिया है, पिंक कलर एंड सेंटर में गोल्ड कलर। मैं अपनी सारे कॉस्मेटिक का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, अगर आपको परचेस करना हो तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा। इसके बाद मैं लैक्मे का आईलाइनर यूज कर रही हूँ। मैं थोड़े से विंग्स बना के अपने आइज़ को आईलाइनर से फिल कर लेती हूँ। मैंने नीचे वाले आइज़ में भी मैंने सेम आईलाइनर यूज किया है, मैंने काजल यूज नहीं किया है। और इस तरह से मैं अपने दोनों आँखों में आईलाइनर अप्लाई कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड, कितने अच्छे लग रहे हैं। फ्रेंड, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड लाइक कीजिए, कमेंट भी कीजिएगा। तो इसके बाद मैं मैबलिन का मस्करा ले रही हूँ। ये लॉन्ग लास्टिंग मस्करा है, साथ ही हमारे ये आईलैशेस को कर्ल भी करता है। तो मैंने अपनी दोनों पलकों पे मस्करा लगा लिया है। देखिए फ्रेंड, मैंने लगा लिया है। इसके बाद मैं थोड़ा सा इसे कर्ल कर रही हूँ। इससे क्या होता है कि एक तो आपके अगर पलकों पे एक्सेस मस्करा लगा हो तो वो भी निकल जाता है, साथ ही आपके पलकें भी कर्ल हो जाते हैं। इसके बाद मैं थोड़ा सा अपने फेस को कंटूर कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा कंटूर का यूज किया है, यहाँ पे हल्के से। मैं थोड़े से फोरहेड पे भी अप्लाई कर लेती हूँ और थोड़े से चिन पे भी। और इसके बाद मैं थोड़ा सा पिंक कलर का ब्लश यूज कर रही हूँ अपने चिक्स पे, हल्का लाइट पिंक में ब्लश यूज कर रही हूँ। फ्रेंड, आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे पेज को भी लाइक कीजिएगा और फॉलो कीजिएगा, और आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकती हैं। मैं अपना लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, एक बार वो भी ज़रूर चेक कर लीजिएगा। इसके बाद मैं wet n wild का highlighter यूज कर रही हूँ। वैसे तो वट सावित्री का पूजा डे में होता है तो highlighter की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो हल्का लगा सकती हैं, इसे कभी भी ज़्यादा मत लगाइए। तो मैंने हल्का सा highlighter का यूज किया है, आप इसे स्किप भी कर सकती हैं क्योंकि डे में ज़्यादा highlighter की ज़रूरत नहीं होती है। तो इसके बाद मैं यहाँ पे wet n wild का lipstick यूज कर रही हूँ और इसका शेड है ई नाइन डबल सिक्स। ये पिंक कलर में है, ये पिंक lipstick है, काफ़ी स्मूथ है ये।
मेरा मेकअप ऑलमोस्ट डन है। अब मैं अपना ड्रेस चेंज कर रही हूँ और मैं ईयर रिंग पहन के आपके सामने आ रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने अपना ड्रेस चेंज कर लिया है, साथ ही मैंने ईयर रिंग पहना है और मैंने सिंपल सा वन बनाया है और मैंने सिंदूर भी लगाया है और साथ में मैंने पिंक बिंदी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।